Ayurveda के ग्रंथ में बताया है कि आहार का पाचन तीन स्टेज में होता है। प्रथम मधुर अवस्था पाक में आमाशय यानी stomach में प्रथम पाक होता है, तब संपूर्ण अन्न मधुर रस युक्त हो जाता है और कफ निर्माण होता है। द्वितीय अम्ल अवस्था पाक में समस्त आहार अर्धपक्व होकर अम्ल हो जाता है। ये अर्धपक्व आहार ग्रहणी यानी small intestine में जाता है तो अम्लता के प्रभाव से स्वच्छ और पतले पित्त का स्त्राव होता है और पित्त की वृद्धि होती है। उस समय पित्ताशय से शुद्ध पित्त उत्पन्न होकर आहार में मिलता है। तृतीय कटु यानी तीखे अवस्था पाक में ग्रहणी में पाक और रस का शोषण होने के बाद मल रूप शेष आहार पाकवाशय यानी large intestine में पहुंचता है तो अग्नि द्वारा शोषण होकर पिंड रूप हो जाता है। इसमें मल की रूक्षता एवं कटुता ले कारण वात की वृद्धि होती है। इसीलिए क्रम से पहले मधुर रस वाला आहार, फिर बीच में खट्टा, नमक, तीखा रस वाला और अंत में तूरा और कड़वा रस वाला आहार लेना चाहिए, जिससे पचाने मदद मिलती है।